नागपुर सराफा असोसियेशन की और से एक कारेक्रम का आयोजन किया गया कुछ दिनों पहले सराफा व्यापारी से गहने चुरा कर ले जाने वालों को 10 गंटे में हिरासत मिलिया गया और व्यापारीों का लूटा माल लोटाया गया पाचपावली पुलिस टीम के योगदान को अभिवादन करने के लिए उत्तर नागपुर सराफा असोसियेशन की और से एक स्वागत समारों का आयोजन किया गया जो साड़े चार किलो सोना और दो किलो चांदी ऐसे इसमें वो लुटेर को पकड़ना बहुत बड़ी मुश्किल थी लेकिन पुलिस विभाग को सलाम करूंगा कि उन्होंने दस गंटे के अंदर वो आरूपी को मुद्दे माल समय उनको अंदर किया हुआ है यह हमारे इत्यास में सबसे बड़ी बात है मैं अभितेश कुमार साब को अपने राजमाने साब को एक ठैंस कहूंगा कि हमारे सराफा के लिए उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया हम जिन्दे की बर कभी सराफा अशुशिन वाले उन्हें नहीं भूलेंगे इतना कहता हुआ जो कुछ दिन पूर्व एक सराफा व्यापारियों के उपर जो हमला हुआ था और उनकी जो जो जुलरी चुरा ली गई थी डाका डाला जैसे हुआ था और उनको जान लेवा जो हमला हुआ था और वो 27 घंटे के अंदर पाचपावली पुलिस और उनके टीम ने स्पेशली जोन्त्री के डिसीपी राजमाने साब की ततपरता से नाकपुर शहर के पुलिस अयुक्त अमितेश कुमार जी के वज़े से और भी बाकी सभी लोगों ने मिलके जो पुलिस डिपार्टमेंट ने 27 घंटे के अंदर इस गुना का परदाफाश किया ये एक जितन हमारा जो माल गया था उसे भी रिकावर किया उसके लिए एक प्रकार से सराफा असोशिचन के और के उत्तर सराफा असोशिचन के तरफ से धन्यवाद देने के लिए उनका स्वागत करने के लिए ये कारेक्रम आयुजित किया था और पुलिस का सही मैं अभार मानेंगे कि उनके वज़े से शायद पूरा एक समाज एक तरह से सुरक्षित है और इसलिए यह आज का एक प्रोग्राम यहाँ पर आयुजित किया गया। के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताब दीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com